दोस्तो मेहंदिपूर बालाजी मंदर के बारे में कौन नहीं जानता ये भारत का एक ऐसा मंदर है जिसके अंदर पाउं रखते ही लोगों की रुख तक काप जाती है अंदर का नजारा इतना भयानक होता है जिसे शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता मेहंदिपूर बालाजी मंदर के उपर विज्ञानी को ने कई बार शोद किये कि आखिर इस मंदर में ऐसा क्या है जहां भूत प्रेसे ग्रसित लोग आते ही बिलकुल ठीक होकर घर वापस जाते हैं दोस्तों आपको जानकर ये आस्चरी होगा कि मनुची किस्ता विभाग याने कि साइकेट्रिश डिपार्टमेंट ने मेहंदिपूर बालाजी मंदर में आने वाले लोगों पर शोद किया और उनके नतीजे ऐसे थे जिसे देखकर डॉक्टर की पूरी टीम आस्चरी चकित हो गई आखिर क्या है मेहंदिपूर बालाजी में खास आखिर मेहंदिपूर बालाजी मंदर के उपर विज्यानी कितना शोद क्यों करते हैं आखिर डॉक्टर की टीम को मेहंदिपूर बालाजी के मरीजों में ऐसा क्या दिखा जिसे देखकर सब हैरान हो गए मेहंदिपू प्रतिमा है यहां तीनों देवताओं के अलगलब प्रकार के प्रसाद है और उनकी पूजा अरचना भी भिन्य तरीकी से की जाती है इस मंदर के बारे में जानकर आप हैरत में बढ़ जाएंगे यहां के विच्चितर नजारे रहस्त में गाथाईं सुनकर और देखकर आप प पानी के लिए आते हैं अमूमन आस्था के प्रतिक मंदरों में लोग पूजा अरचना के बाद प्रसाद चढ़ाते हैं और उसे घर ले जाते हैं परंतुस रहस्त में मंदर में ऐसी नियमा वली बिल्कुल भी नहीं है यहां ना तो आप प्रसाद ग्रहन कर सकते हैं और ना माना जाता है कि जो वैक्ति इन नियमों का पालन नहीं करते प्रसाद या अन्य वस्तों को घर ले जाने की कोशिश करते हैं उनकी उपर भूत प्रित का साया मंदरानी लगता है और वैक्ति पड़ेशान हो जाता है मेहंदेपूर बाला जे मंदर का इतिहास करीबन 1000 साल मेहंदेपूर बाला जे मंदर में हनुवान जी के साथ ही दो और प्तिमाई मौझूर है ऐसा कहा जाता है कि मंदर के एक प्राचिन अपने सपने में यहां तीन देवताओं की प्रतिमा को देखा था जिसे मंदर निर्मान से जोरकर देखा गया और इसी स्थान पर मंदर का निर्मान किया गया और यहां हनुमान जी की सहीद तीनों देवताओं की प्रतिमा स्थापित की गए मेहंदी पुरबाला जिम मंदर के बारे में लोगों का ये कहना है कि इस मंदर में जाने के बाद वैक्ति को एक अलग अनुभूती होती है मंदर जिस छेतर में बना है वहां का वातवरन गरम है बावजु दिसके लोगों को या ठंड़क का एसास होता है साथ ही इस मंदर की एक और खासियत ये है कि इस मंदर में साल की किसी भी दिन दर्शन के लिए जाने पर यहां भीड की कमी नहीं होती हर दिन यहां भक्तों की कतार दर्शन के लिए लगी रहती है जैसे अन्य मंदरों से आरती और घंटियों की आवाज आती है इस मंदर से उनसे उलट और तो और आदमियों के तेज चिलाने की आवाजे आती है जो पहली बार मंदर पहुचने वाले लोगों को भी डरा देती है इस मंदर का माहौल देश के आने मंदरों से बिलकुल जुदा होता है इसलिए कमजोर दिल वाले लोगों को इस मंदर में ना आने की सला दी जाती है मंदर पड़िसर में चार चेंबर बने है जिन में पहले दो चेंबर में हनुमान जी और भैरो बाबा की प्रतिमाएं मौजूद है मंदर के आखरी कक्ष में जिन लोगों पर पेतों का साया होता है उन पर धार्मे क्रियाएं की जाती है महंदिपुर बाला जी मंदर के भागवान हनुमान जी के प्रतिमा में बाई और एक छेद है यहां से हमेशा एक गोले कतार में जल की तेज़ प्रहा निकलती रहती है लोगों के मानिताओं के नुसार यह बाला जी का पसीना है यहां प्रसाद की रूप में बाला जी को लड़ू, प्रेतरा सरकार के चावल और भैरव को उरत का प्रसाद चढ़ाय जाता है माना जाता है कि जिन वैक्तियों पर उपरी साया मनराता रहता है जिन पर प्रेतों की मायावी शक्ति हावी रहती है ऐसे वैक्तियों को जैसे ही इन प्रसादों को खिलाय जाता है वो लोग अजीब और गरीब तरकी हरकत करने लगते है मेहंदपुर बालाजी मंदर के दर्शन के लिए आने वाले सभी यात्रे के लिए ये नियम है कि कम से कम एक सप्ता के लिए लहसुन, प्याज, शराब, अंडा, मांस का आप सेवन नहीं कर सकते वालमी की द्वारा लिखित रामाइन में हनुआन जी को भागवान स्री राम का परम भक्त बताए गया है और यही करण है कि हनुआन मंदर के पास राम सीता के मंदर को भी बनाय जाता है बालाजी मंदर के ठीक सामने स्री राम सीता की प्रतिमा है बाला जी मंदर की मानिता है कि भागवान स्री राम सीता की पृतिमा का दर्शन बाला जी मंदर माई भगतों यात्रियों को करते ही रहना चाहिए अमूमन यहां के परसाद अन्य मंद्रों से भिन्न होते है यहां परसाद को दर्ख्वास्त और अरजी दोनों स्रीनों में बाटा गिया है दर्ख्वास्त को बाला जी धाम में हाजरी भी बोलते है हाजरी के परसाद को दो बार खड़िदना होता है और अरजी में तीन थालियों में परसाद मिलता है मंदर में दो वर हाजरी लगाने के बाद वहां से तुरंत निकल जाना होता है अरजी का परसाद लोटते समय लेते हैं इस परसाद को अपने हाथों से पीछे के और फेकना होता है नियम के अनुसार इस प्रसाद को फेक्तिस में पीछे नहीं देखना चाहिए बाला जे मंदर दरवार में तीनों देवता, हनुमान जी, प्रेतरा सरकार और भहरो बाबा की प्रतिमाय है भहरो बाबा यानि कोतवाल कप्तान की मुर्दिया है यहां पर हर रोज दो बजे प्रेतरास दरवार में पेशी होता है दूर दरास से आयों लोगों की उपर भूत प्रेत की साया को यहीं पर दूर किया जाता है इस मंदर पर दूर दरास से कई यात्री आते हैं और यहां उन्हें भूत पिसाज प्रेज जैसी समस्याओं से चुटकाड़ा मिल जाता है। इस मंदर के अंदर अजनिवियों से बात करने और उन्हें छूने पर मना ही है। मंदर के अंदर कुछ खाने पीने पर भी रोग है। मंदर से वापस जाते समय कोडिय परसाद ये अन्य समागरी साथ ले जाना मना है। मंदर से जाते समय पीछे मूर कर देखने पर भी सक्त पाबंदी है। विज्यानिकों और डॉक्टरों को जब इस बात का पता चला कि मानसिक तोड से ग्रसित लोग यहां आते ही ठीक हो जाते हैं तो उन लोगों ने इस मंदर पर शोध किया। और ये जानने की कोशिश की कि आखिर ऐसा कैसे होता है। डॉक्टरों की टीम ने महंदिपूर बालाजी मंदर के कुछ मरीजों पर सोध किया। वे ऐसे मरीज थे जो मौडरन मेडिकल साइन्स के नुसार ठीक नहीं हो सकते थे। पर इंतों जैसे ही वे सारे मरीज महंदिपूर बालाजी मंदर में आए वे सब ही अचानक ठीक हो ग कि आधुनिक विज्ञान चिकीसा पंदती भी मेहंदिपुर बाला जी मंदर से हार गए।